हाय फ्रेंड, मैं हूं महेंद्र। यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। ये वीडियो अगर आपको पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और हाँ, बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें ताकि जल्द से जल्द मेरा वीडियो आप तक पहुंच सके।
Linking on my brain.
Happy Diwali दोस्तों, आप सभी को दिवाली की और नए साल की ढेर सारी शुभकामनाएं। नमस्कार दोस्तों, हमारे महेंद्र आर्ट चैनल में आपका स्वागत है और हम आपको इस वीडियो में बताएंगे जानिए दीपावली में रंगोली का इतिहास और महत्व के बारे में। इस वीडियो के लास्ट तक देखें। लेकिन इससे पहले आपको बताता हूं, अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे महेंद्र आर्ट चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करें, क्योंकि इस चैनल पर हम आपके लिए ऐसे ही नए वीडियोस लाते रहेंगे। दीपों का महापन दीपावली उत्सव पूरे देश में हर्ष और उल्लास के साथ मनाया जाएगा। इस मौके पर देश का हर घर दीपों की रोशनी से आलोकित हो उठेगा। लेकिन दीपों की इस रोशनी में रंगों का बहुत बड़ा महत्व है। दुनिया में शायद ही कोई ऐसी वस्तु है जो हमें रंगों से भी ज़्यादा खुशी प्रदान करती है। भारत जैसे सांस्कृतिक देश में जहाँ त्योहारों का आए दिन मेला लगा रहता है, ऐसे देश में रंगों का बहुत बड़ा महत्व है। ये रंग ही तो इन त्योहारों में जान डालते हैं। तो आइए जानते हैं रंगोली के बारे में। रंगोली का महत्व हिंदू धार्मिक मान्यताओं के अनुसार रंगोली की आकृतियां घर से बुरी आत्माएं एवं दोषों को दूर रखती है। रंगोली के सुंदर रंग खुशहाली एवं सुख समृद्धि लाते हैं। भारत के कई क्षेत्रों में रंगोली बनाते समय कन्याओं द्वारा लोकगीत भी गाए जाते हैं। रंग फूल, रंगदार चीजें और कई बार जलते हुए दीपकों की मदद से दीवारों या फिर जमीन पर सुंदर आकृतियां बनाई जाती है। बरसों से भारत में त्योहारों पर रंगोली बनाने का रिवाज चला आ रहा है और रंगों के जरिए भावों को अभिव्यक्त करना प्राचीन काल से रहा है भारत में रंगोली का महत्व। प्राचीन काल से ही रंगोली बनाना काफी प्रचलन में पाया गया है। आज भी भारत में कुछ ग्रामीण इलाकों में घर की दीवारों को रंगोली की आकृतियों से सजाया जाता है। लेकिन आधुनिक भारत में खास तौर पर रंगोली का इस्तेमाल त्योहारों तक ही सीमित किया गया है। ज़्यादातर रंगोली को दीपावली के त्योहार पर बनाया जाता है। रंगोली बनाने के पीछे धार्मिक मान्यताएं, लोक मान्यताओं के आधार पर ऐसा माना जाता है कि लंकेश रावण का वध करने के पश्चात जब श्री राम अपनी पत्नी सीता के साथ चौदह वर्षों का वनवास व्यतीत करके जब अयोध्या वापस लौट रहे थे, तब अयोध्या वासियों ने उनका पूरे हर्ष और उल्लास के साथ स्वागत किया था। इसके लिए अयोध्या वासियों द्वारा घर की साफ सफाई करके घर के आंगन में गृह प्रवेश के द्वार समेत रंगोली बनाई गई थी और पूरे अयोध्या को दीपों से सजाया गया था। तभी से प्रत्येक वर्ष दीपावली पर रंगोली बनाने का रिवाज प्रचलित हो गया।
उम्मीद करते हैं आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी और ये वीडियो भी आपको पसंद आया होगा। आपके दोस्तों को और फेसबुक, व्हाट्सएप जैसी जगह पर शेयर करना ना भूलें। अगर आपके दिमाग में इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी सवाल या सुझाव चल रहा हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिख कर बताना ना भूलें। तो आइए दोस्तों, अब देखते हैं रंगोली का वीडियो। इस रंगोली में मैंने दिखाया है कि जब कोई इंसान कोरोना वायरस से बचने के लिए भगवान से दुआ करता है। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों। हाय फ्रेंड, मैं हूं महेंद्र। यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। ये वीडियो अगर आपको पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और हाँ, बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें ताकि जल्द से जल्द मेरा वीडियो आप तक पहुंच सके।
Linking on my brain.